Hello friends, welcome to our YouTube channel Digitech Talk. दोस्तों, ये जो वीडियो है ये उन लोगों के लिए है जो बेसिकली एकदम नए नए Laptop को परचेस किए हैं और Laptop को प्रॉपरली यूज़ करना नहीं जानते हैं। ये वीडियो मैं उनके लिए बना रहा हूँ कि जिसको Laptop के बारे में बेसिकली कुछ भी नहीं पता है। तो ये वीडियो बनाने के लिए मैं यहाँ पे जो Laptop यूज़ कर रहा हूँ वो एक एचपी का Laptop है। तो Laptop को ओपन करने से पहले बेसिकली Laptop में क्या-क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो ये Laptop अभी जो है ये क्लोज़ है, आप देख पा रहे हैं। यहाँ पे ब्रांडिंग है, ये इसका फ्रंट साइड, फ्रंट जो हिस्सा है, और अगर पीछे की तरफ हम करेंगे तो ये एक Laptop का जो है बैक साइड है, ठीक है। अब मोस्ट ऑफ द Laptop या झाड़े Laptop इस तरह से फोल्डिंग में होते हैं दो पार्ट में। तो अगर हम लोग इसको ओपन करना चाहें तो कैसे करेंगे? सबसे पहले आता है कि इसे ओपन कैसे किया जाता है। बेसिकली Laptop का जो यहाँ पे स्क्रीन होता है और नीचे का जो सेक्शन होता है, यहाँ पे हल्का सा एक गैप होता है। देखिए, आपको एक हाथ जो है इसके नीचे वाले हिस्से में रखना है और ठीक मिडिल पोर्शन में दूसरे हाथ से आपको इसे ऊपर की तरफ उठाना है। Laptop ओपन करते वक्त कभी भी आप साइड में पकड़ के ना करें, हमेशा इसे ओपन करते वक्त आपको ये ध्यान रखना है कि आपका एक हाथ जो है वो नीचे वाला स्क्रीन पे होगा और दूसरा हाथ जो है वो डिस्प्ले को पकड़ के आप धीरे धीरे ऊपर की तरह प्रेस करते जाएंगे। देखिए, मैं अभी एक हाथ से ही कर रहा हूँ, थोड़ा सा वेट करिए। इस तरह से हल्का हल्का से आपको प्रेशर नहीं देना है, जो नए हैं। इस तरह से नीचे वाले पोर्शन पे एक उंगली आपको रखना है और प्रेशर देके इस तरह से ओपन करना है। देखिए, आपका हाथ हमेशा जो है वो मिडिल पोर्शन में होना चाहिए। अब धीरे धीरे मैं करता हूँ यहाँ पे, तब जाके ये जो Laptop है ये ओपन हो गया है। अब एक चीज़ नोटिस करिए, यहाँ पे सेम मोबाइल की तरह Laptop भी दो तरीके से ऑपरेट कर सकते हैं। एक तो इसका जो बैटरी होता है उस बैटरी बैकअप के ऊपर भी Laptop ऑन होता है, और दूसरा है कि डायरेक्टली आप पावर एडाप्टर का यूज़ करके, जिस तरह से मोबाइल में हम लोग चार्जर लगा के यूज़ करते हैं, ठीक उसी तरह से Laptop को आप ऑन कर सकते हैं जो पावर एडाप्टर है उसको यूज़ करके, और बैटरी के बैकअप से भी Laptop को चलाया जा सकता है। इस ट्यूटोरियल के लिए फ़िलहाल मैं पावर एडाप्टर को कनेक्ट कर लूँगा और उसके बाद Laptop को ऑन करूँगा। पहले मैं बता देता हूँ, Laptop में ये जो सेक्शन है ये होता है Laptop का डिस्प्ले। हम लोग ज़्यादातर काम करते हैं इसी डिस्प्ले के ऊपर ही होता है।
और डिस्प्ले ये है इसका जो मॉनिटर स्क्रीन या Laptop डिस्प्ले। और यहाँ पे आप अगर नोटिस करेंगे डिस्प्ले के यहाँ पे एक छोटा सा कैमरा जैसा है, ये बिल्ट इन जो वेब कैमरा है Laptop का, वो स्क्रीन के साथ अटैच होता है। आप बाहर से भी कैमरा को परचेस करके लगा सकते हैं। तो ये बेसिकली वेब कैम है, बिल्ट इन है। अब अगर नीचे बात करें तो ये है Laptop का कीबोर्ड। कीबोर्ड में यहाँ से यहाँ तक जो पोर्शन है, यहाँ तक, इसे कहा जाता है अल्फ़ा न्यूमेरिक कीपैड, यानी कि इसमें जो है आपके लेटर्स भी होते हैं और नंबर्स भी ऊपर होते हैं। तो यहाँ से लेके मैं कह रहा हूँ कि यहाँ तक ये जो पोर्शन है इसे कहा जाता है अल्फ़ा न्यूमेरिक कीपैड। और यहाँ पे आप सिर्फ जो देख रहे हैं यहाँ पे छोटा वाला, इसे कहा जाता है न्यूमेरिक कीपैड, जहाँ पे basically numbers, num lock, home, end, page up, page down और भी कुछ ऑप्शन होते हैं। अगर आप स्मॉल साइज Laptop परचेस करेंगे तो हो सकता है आपका जो है सिर्फ अल्फ़ा न्यूमेरिक कीपैड ही वहाँ पे अवेलेबल हो, ये वाला जो पोर्शन है न्यूमेरिक कीपैड वो अवेलेबल ना हो। थोड़ा सा लार्ज साइज Laptop अगर होगा तो उसमें आपको बोथ मिल जाएगा। अगर आप नोटबुक साइज़ का कोई Laptop लेते हैं स्मॉल साइज़ का, तो उसमें हो सकता है खाली अल्फ़ा न्यूमेरिक कीपैड ही आपको मिले। Laptop का ये जो पोर्शन है इसे कहा जाता है टच पैड। ये बेसिकली एक सेंसर है जो मोशन सेंसर, आप इसके ऊपर फिंगर को रख के जैसे ही right left up and down करते हैं तो इसके स्क्रीन में जब हम Laptop ऑन करते हैं तो पॉइंटर भी आपके फिंगर के मूवमेंट के हिसाब से ही यहाँ पे मूव करता है, तो इसे कहा जाता है टच पैड। अगर आप माउस यूज़ नहीं कर रहे हैं, आप जानते हैं कि माउस किसे कहा जाता है, ये बेसिकली माउस है, मैं आपको इसका यूज़ बताऊंगा अभी। तो अगर आप माउस को यूज़ नहीं कर रहे हैं तो आप सिर्फ टच पैड से भी काम चला सकते हैं। ये पॉइंटर को अप डाउन लेफ्ट राइट में मूव करेगा जैसे ही आप फिंगर को इसके ऊपर से रब करेंगे। तो ये भी माउस का एक सब्सटीट्यूट है, इसे टच पैड कहा जाता है। और इसका राइट क्लिक ये होता है, राइट साइड वाला, और लेफ्ट क्लिक ये। तो ये बेसिकली Laptop का बेसिक चीज़ है। ये है Laptop डिस्प्ले, यहाँ पे बात करेंगे ये है Laptop का कीबोर्ड, नीचे यहाँ पे ये है टच पैड, और टच पैड के ठीक नीचे ये राइट क्लिक और लेफ्ट क्लिक। अब हम लोग बात करते हैं कि Laptop का जो दोनों साइड का जो पोर्ट्स होते हैं, तो दो साइड होते हैं, एक है आपका लेफ्ट लेफ़्ट साइड और एक है राइट साइड। तो लेफ़्ट साइड में भी कुछ पोर्ट्स अवेलेबल होते हैं, वो लेफ़्ट साइड पैनल का पोर्ट्स है और राइट साइड में भी कुछ पोर्ट्स हैं, वो राइट साइड पैनल का पोर्ट्स, जहाँ पे हम लोग अलग अलग हार्डवेयर को इंस्टॉल करते हैं या प्लग इन करते हैं। तो अगर मैं बात करूँ कि यहाँ पे लेफ़्ट साइड में हमें क्या क्या मिलता है, तो सबसे पहला ये जो है Laptop के चार्जर के लिए ये पोर्ट है। हम लोग Laptop एडाप्टर को इस पोर्ट में, मैं आपको दिखा देता हूँ, इस साइड में अगर बात करेंगे तो ये पहला वाला जो पोर्ट यहाँ पे इस Laptop में ये है Laptop एडाप्टर का पोर्ट, इसे प्लग इन करके हम लोग चार्ज करते हैं। उसके बाद ये जो सेक्शन है ये बेसिकली इसके इनसाइड में जो फ़ैन है, कूलिंग फ़ैन, उससे हवा यहाँ से एग्जॉस्ट करता है। उसके बाद यहाँ पे कुछ पोर्ट्स बने हुए हैं, ये है लैन पोर्ट। जब आप लोग इंटरनेट को कनेक्ट करते हैं तो लैन केबल को हम लोग यहाँ पे लगाते हैं। नेक्स्ट जो है वो है H D M I port, ठीक है, ये लैन पोर्ट है। यहाँ पे R J forty five connector input होता है, यहाँ पे H D M I port है, इन्हें कहा जाता है यू एस बी पोर्ट। और उसके बाद अगर एक छोटा वाला पोर्ट है आप देख पा रहे हैं यहाँ पे, ये बेसिकली ईयरफोन या हेडफोन को लगाने के लिए ये वाला जो पोर्ट है मैं आपको दिखाता हूँ। लेफ्ट साइड पैनल का ये जो लास्ट पोर्ट है, इसके बाद वाला ये पोर्ट, ये पोर्ट है आपका ईयरफोन के लिए। ठीक उसी तरह से अगर बात करेंगे राइट साइड पैनल का, तो राइट साइड पैनल में भी आप देख सकते हैं यहाँ भी कुछ पोर्ट्स बने हुए हैं। तो ये पहला वाला यहाँ पे जो है ये बिल्ट इन जो एसडी कार्ड या माइक्रो एसडी कार्ड है उसका रीडर है। आप यहाँ पे डायरेक्टली एडाप्टर के थ्रू माइक्रो एसडी या एसडी कार्ड को लगा के यूज़ कर सकते हैं। ये हर कंप्यूटर में या हर Laptop में हो ज़रूरी नहीं है, इस कंप्यूटर में बिल्ट इन एडाप्टर है एसडी कार्ड के लिए, आपको पहचानना पड़ेगा ठीक से। ये देखिए, उसके बाद और एक यूएसबी पोर्ट दिया गया है। यूएसबी पोर्ट में बेसिकली हम लोग एक्सटर्नल जो माउस, बाहर से अगर आप माउस खरीद के लगाना चाहते हैं या फिर कीबोर्ड, वो सारे अगर यूएसबी होगा कनेक्टर तो यूएसबी पोर्ट में जाएगा। इसके बाद इस Laptop में थोड़ा ओल्ड Laptop है तो इसमें C D D V D drive दिया गया है। ये वाला जो है ये इसका C D D V D drive है, ठीक है। इसको प्रेस करने से C D D V D drive open होता है।
तो अलग अलग मॉडल के कंप्यूटर में जो होता है, सॉरी अलग अलग मॉडल के Laptop में जो होता है, कनेक्टर्स थोड़ा अलग हो सकते हैं बेसिकली। तो हो गया ये सारे Laptop के, Laptop का डिस्प्ले, Laptop का keyboard, touch pad, right click, left click. इधर जो है ये सारे हैं आपका लेफ्ट पैनल कनेक्टर्स और इधर राइट पैनल कनेक्टर्स। और Laptop को आप दो तरह से ऑन कर सकते हैं। एक तो इसके अंदर जो बैटरी है उसके बैकअप के ऊपर डिपेंड करके आप Laptop को ऑन कर सकते हैं, या डायरेक्ट इसके साथ जो चार्जर आता है पावर एडाप्टर, उसे कनेक्ट करके भी आप Laptop को ऑन करते हैं। तो चलिए अब हम लोग पावर एडाप्टर को कनेक्ट करेंगे और Laptop को टर्न ऑन करेंगे। और Laptop का जो बैटरी होता है उस उतना डीप में आप मत जाइए अभी, बैटरी इसका बैक साइड में, Laptop का जो अंदर का मोबाइल की तरह ही Laptop का जो बैटरी है वो बैक साइड में होता है। कोई कोई Laptop का बैटरी रिमूवेबल होता है, कोई कोई जो होता है वो इंटरनली कनेक्ट होता है। आपको पूरा पैनल को ओपन करके बैटरी तक पहुंचना है। और Laptop जब भी आप ओपन कर रहे हैं, ये आपको ध्यान में रखना है, आप हमेशा मिडिल पोर्शन पे प्रेशर देंगे, कभी भी साइड से उसे पकड़ के आपको ओपन नहीं करना है। तो अभी हम लोग Laptop का जो पावर एडाप्टर है उसका एक साइड हमने कनेक्ट कर दिया है इलेक्ट्रिक बोर्ड पे, और ये दूसरा साइड जो है ये हमने अभी आपको दिखाया था कि इसके साइड में जो पावर चार्जर पोर्ट है उस पर हम लोग देखिए इसे कनेक्ट कर देते हैं। तो अब ये Laptop जो है वो क्या होगा, पावर सप्लाई के ऊपर, यानी इलेक्ट्रिसिटी जो इलेक्ट्रिक सप्लाई के ऊपर रन करेगा, ना कि उसके बैटरी बैकअप के ऊपर, क्योंकि हमने इलेक्ट्रिक कनेक्ट पावर कनेक्शन कर दिया है Laptop पे। अब एक चीज़ नोटिस करिए, ऑन करने के लिए यहाँ पे ये जो बटन है ये Laptop का पावर बटन होता है। इसे एक बार सिंपली प्रेस करने से Laptop ऑन हो जाता है। ये पावर बटन किसी किसी मॉडल में राइट साइड में भी हो सकता है, किसी किसी मॉडल में मिडिल में भी हो सकता है, या किसी किसी मॉडल में ये जो यहाँ पे आप देख रहे हैं इन बटन्स में भी एक बटन पावर बटन का हो सकता है। ठीक है, आपको ये पहचान लेना है। इस Laptop का अगर बात करें तो ये है इसका पावर बटन। मैंने कहा कि किसी किसी Laptop में पावर बटन यहाँ भी हो सकता है या यहाँ भी हो सकता है। तो इसे आपको ऑन करने के लिए सिंपली एक बार पावर बटन को प्रेस करके छोड़ देना है।
अब देखिए Laptop में पावर आ चुका है। ये कुछ मैसेजेस है जो आप इग्नोर करिए क्योंकि ये अलग-अलग हार्डवेयर के कारण से आता है। तो मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ। जैसे आप पावर बटन को ऑन करेंगे, देखिए Laptop यहाँ पे लोगो। अब जो अगर बात करें कि ये क्या लोड हो रहा है, ये बेसिकली हर Laptop को यूज़ करने के लिए इसके अंदर ऑपरेटिंग सिस्टम इंस्टॉल होना ज़रूरी है। ऑपरेटिंग सिस्टम वो होता है जिसके थ्रू हम लोग Laptop में काम करते हैं। इस Laptop में बाय डिफ़ॉल्ट जो है विंडो का ऑपरेटिंग सिस्टम लोड है। आपके केस में अगर आप लिनक्स Laptop लिए हैं तो लिनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम लोड होगा या फिर मैक ओएस भी हो सकता है। हम लोग विंडोज़ पे ट्यूटोरियल करते हैं तो यहाँ पे विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो पावर बटन को प्रेस करने के बाद यहाँ पे विंडोज़ लोड हो गया है। अब इस स्क्रीन के आने के ऊपर हम लोग एंटर करेंगे। अब यहाँ पे आप जो देख पा रहे हैं, अच्छा इससे पहले एक काम करते हैं, मैंने आपको यूएसबी पोर्ट दिखाया था साइड पैनल में, तो हम लोग ये वाला जो माउस है इस माउस को पहले कनेक्ट कर लेते हैं अपने Laptop के साथ। मैंने आपको कहा था कि बेसिकली Laptop का जो ये साइड पैनल होता है ये हार्डवेयर्स को कनेक्ट करने के लिए होता है। तो ये मैं यहाँ पे एक इस तरह का माउस यूज़ कर रहा हूँ। ये माउस का जो है केबल है और ये यूएसबी पोर्ट है। तो हम लोग का ये जो पोर्शन है ये यूएसबी पे जाएगा, तो हम लोग साइट का जो यूएसबी पोर्ट है उस पर इसे कनेक्ट करेंगे। यूएसबी पोर्ट के थ्रू आप पेन ड्राइव, माउस, कीबोर्ड सब कनेक्ट कर सकते हैं। देखिए हमने माउस को कनेक्ट कर दिया है। अब हम लोग माउस को अगर रोटेट करेंगे तो देखिए इस तरह से पॉइंटर मूव कर रहा है। अब इसे ऑन करने के लिए सिंपली इस स्क्रीन के ऊपर माउस से आपको एक बार लेफ्ट क्लिक करना है। ये आ गया उसका लॉगिन पेज। अब आप जिससे Laptop परचेस करेंगे वो आपको यहाँ पे जो पासवर्ड मांगा जा रहा है वो पासवर्ड आपको बता देगा। तो आपको सिंपली इस सेक्शन में लाके आपका जो ये माउस पॉइंटर है जो आप मूव करते हुए देख पा रहे हैं, इसे इस वाइट स्पेस पे एक बार क्लिक करना है और जो पासवर्ड आपको दे दिया गया है Laptop शॉप से जब आप Laptop परचेस करेंगे वो पासवर्ड आपको यहाँ पे इनपुट करना पड़ेगा। किसी किसी Laptop में ये अकाउंट बिना पासवर्ड का भी होता है। इन that case अगर पासवर्ड नहीं है तो आपको सिंपली इस एरो पे क्लिक करके लॉगिन कर लेना है। तो अभी फ़िलहाल हम लोग पासवर्ड दे देते हैं यहाँ पे, इसमें पासवर्ड सेट है। आपके केस में अगर पासवर्ड नहीं है तो सिंपली आपको इस एरो पे क्लिक करके Laptop के अंदर जाना है। मैंने पासवर्ड दे दिया। अब इस जगह में आकर हम लोग एंटर करेंगे। ये है एंटर बटन।
अब Laptop में जिसे हम लोग ऑपरेटिंग सिस्टम कहते हैं, वो ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर यहाँ पे आप ये जो स्क्रीन डिस्प्ले पे देख पा रहे हैं, ये बेसिकली विंडोज़ है जो यहाँ पे लोड हो चुका है। अब हमें Laptop में जब भी कोई भी काम करना है तो इस इंटरफेस के अंदर ही हम लोग करेंगे, यानी ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर ही करेंगे। और ये विंडोज़ का ऑपरेटिंग सिस्टम है। तो इस तरह से आपको Laptop अगर आप चलाना नहीं जानते तो बेसिकली ये था Laptop यूज़ करने का जो फर्स्ट पार्ट, जिस पे हम लोग Laptop का कौन सा पोर्शन को क्या कहा जाता है और किस तरह से Laptop को आप टर्न ऑन कर सकते हैं, ठीक है, और किस तरह से ऑपरेटिंग सिस्टम तक आपको आना है, ये हम लोग इस वीडियो में देखें। ये तो हो गया ऑन करने वाला पोर्शन। आप इसे टर्न ऑफ कैसे करते हैं? जब भी आप टर्न ऑफ करना चाहते हैं, इस पावर बटन को डायरेक्टली प्रेस मत करिए, आपको इस ऑपरेटिंग सिस्टम के अंदर से ही टर्न ऑफ करने का एक ऑप्शन मिल जाता है। आप, आप अगर इस आइकॉन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे, तो यहाँ पे एक पावर का ये जो साइन है, ये पावर का साइन है। इस साइन के ऊपर आपको माउस पॉइंटर को देखिए, माउस को इस तरह से मूव करके आपको इस ऑप्शन के ऊपर लाना है। अब इस ऑप्शन के ऊपर आपको माउस का ये जो लेफ्ट क्लिक है, लेफ्ट और ये राइट, ठीक उसी तरह से जैसे टच पैड में भी राइट और लेफ्ट था, माउस कनेक्ट करने के बाद ये राइट और ये लेफ्ट है, तो सिंपली इसे क्लिक करके पावर बटन के ऊपर लाके इस तरह से मूव करके पावर के ऊपर क्लिक करके आपको शट डाउन कर देना है। अब स्लोली ऑपरेटिंग सिस्टम जो है ये देखिए शट डाउन हो चुका है। तो अगर आप पहली बार Laptop यूज़ कर रहे हैं तो ये था ट्रिक कि आपको किस तरह से Laptop को यूज़ करना है, Laptop के कौन से पोर्शन को क्या कहा जाता है, कैसे Laptop को ऑन करना है और फिर कैसे Laptop को टर्न ऑफ करना है। तो आज के वीडियो में बस दोस्तों इतना ही, फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में। तब तक के लिए बाय, टेक केयर।